और उस हत्यारे कुन की हत्याएं करने का जो पाप लगेगा वो पाप मुझे लगे मा क्योंकि मैंने राम को बनवास बेजा मा ने हिर्दै से लगाया भरत तुने ऐसा क्यों कहा मैंने कब कहा के तूने बनवास बेजा है ये तो होनी जी भरत मा मैं राम को लेता राम गमा और भरत जी जब राम को लेने चित्रकूट की ओर गए सारे आयोध्यावासी सोच रहे थे के नागिन का बेटा नाग ही होगा ये दौनों मा बेटे की मिली भगत होगी लेकिन जब भरत का निरने सामने आया कि ठोकरादी आयोध्या के सिंगाशन को और भाई को अपनाया सारी प्रजा बोले नहीं भाई भरत जैसा ही होना चाहिए भाई भरत जैसा होना चाहिए सोचिए उस यूगमेन लिया गया एक डिसीजन आज तक उस एक निरने की सराहना दुनिया करती है कि याद रखिएगा के हमारे और आपके द्वारा लिया गया कोई भी डिसीजन अच्छा या बुरा वो डिसीजन बहुत समय तक लोग याद करते हैं कि रहती हैं यह कि या था यह सही या यह गल्त इसलिए कोई भी निरने लिया परो सोच समझ कर निरन लिया करो आपका एक निर्णे आपके पूरे परिवार को बना सकता है और आपका एक गलत निर्णे पूरे परिवार को मिटा सकता है पूरे अयोध्या में आज युगों बाद भी यदी भरत जी की जैजयकार होती है तो केवल भारत जी के उस एक निरने के कारण के मैं राम से मिलने चित्र कूत जाओंगा और राम को लिता राओंगा और चवदा साल तक भारत जी जब नहीं आए राम तो नंदिक ग्राम में वहाँ जमीर में गढ़्धा खोज कर सोते रहें ये पाई पाई इसलिए मैं आप लोगों से हाथ जोड़ू जो आप कहते हैं न माराज जी वो बड़े बेइमान हैं बड़े जूट कपट करके धन्ना सेथ हो गए होने तो उनको होने तो उनकी धन्ना स क्यों तुम अच्छा चलो तुम धन्ना सेथ हो गए तुम्हें इस रस्कुला पच रहा है क्या रबडी पच रही है क्या तुमारे पास रबडी की विवस्ता खूब है पर डॉक्टर ना मना कर रखा मत खाना फिर वो गईब आदमी है नमक रोटी खाने वाला उसे कोई मना छहाने अखूर और खासकता है हमारे बिदं मना तो यही है जिसके पास खाने को एंपकर नहीं खाने देते구요 इस्वर का निर्ण भिण